आप कभी दिल्ली में आएंगे तुम्हें आपको एक कप चाए भी नहीं पिला सकता मैं ओपन लीग है रहा हूँ इसलिए मुझे तकलीफ इस बात की है कि इस युद्ध में जो कुछ जीत करके हम आगे भी लाते हैं लोगों की उदासी इंता लोगों का सोना कभी कभी ये मायूस करता है हमको कि हम इस लड़ाई के लिए भी आप से कुछ नहीं मानते है न किसी पर एहसान करते है लेकिन इस स इतना बड़ा फैसला कराने में हमारी जान निकल गई है लेकिन आपको उस फैसले की बारे में तक नहीं पता और उस फैसले ऐसा फैसला सुप्रीम कोट ने पिछले 20 साल में नहीं दिया वो दे दिया फैसला अब हम उस फैसले को जाने भी और जन जन तक पहुंचाएं हम प थोड़ा तरस खाये भाई ये इसलिए कह रहा हूँ कि इस से जादा और शब्दों में नहीं कह सकता 2018 में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जस्टिस अरुन मिश्राजी जस्टिस अमिताब राई सहाब इतना बड़ा फैसला दिया है लेकिन उसकी 90% लड़ाई मुझे और आपको लड़नी है फैसला ये दिया है कि विश्णू शंकर जैन ने कोट में खड़े हो करके कहा कि सर माई लॉड देश के स्टेशन हो बस स्टेंड हो सड़क हो एक्सप्रेस वे हो जितनी भी सारवजनिक जगे हैं इस देश में हर सारवजनिक जगे के उपर मजजितें बनी हुई है मजारें बनी हुई है और बेतहाशा बनी हुई है सड़कों के बीचों बीच में पीर बाबा मर गए हैं कहीं स्टेशन पे मर गए हैं कहीं छट पे मर गए हैं यानि फिलाई ओवर तक पर भी पीर बाबा मरे हैं ये भारत के सार्वजनिक और सरकारी जमीन के उपर एक जिहाद चल रहा है ताके कोई भी इनके खिलाफ न बोल सके सुप्रीम कोट के दोनों जजों ने हमारी पिटीशन को सुना और लंबी चौड़ी बहस नहीं की हमारे सामर्थ के और हमारी जितनी ताकत थी आप सोचिए कि हम किनकन चीजों से घिरे हुए हैं उसके बावजूद भी यहां मजार है वहां मजार है इसका डॉकुमेंटेशन करने में हमने जितनी ताकत लग सकती थी लगाई लेकिन हमारे पास नहीं इतना पैसा है कि हम देश में घूम घूम के यही काम करें सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया और फैसला क्या कहा है उन्होंने रास्ता नहीं छोड़ा इसमें अब कोई नया एंगिल नहीं हो सकता 2018 में माननिये जजस सहाब जस्टिस अरुन मिश्रा जी माननिये सुप्रीम कोर्ट के जजस सहब अमिताव राई सहाब ने ये कहा है कि राज सरकारे पूरे देश में अपने अपने स्टेट में जहां भी सरकारी जमीन पर इलीगल इस्टेक्चर बने हैं उन्हें ततकाल प्रभाव से डिमॉलिश करें और इसकी रिपोर्ट हाई कोट में जमा करें ये ओर्डर सनातनियों को नहीं पता ये भी कोई जिहादी आपको बताने आएगा आपको अपने फाइदे की भी चीज़ पता नहीं है शत्रू का भी पता नहीं है भाई तो कैसे समझाएं घर घर जाके समझाने की हमारे पास ताकत नहीं है इसके लिए मैंने अभी हलदवानी के अंदर एक मुहिम शुरू की और आपके यहां आने से पहले करनाटक में बीदर में रात के एक बज़े सभा में मैंने कहा और आप से विंती करता हूँ आप अगर कहें तो हाथ जोड़ तो मैं हाथ भी जोड़ने को लिए तयार हूँ कि पुश पेंदर कुल्शेस्ट क्योंकि वही एक चीज वेरिफाइड है और वेरिफाइड नहीं है आप अपने शहर में जाएं पिकनिक पे जाएं आपको इतनी सेलफी लेने की आदत है अच्छी बात है जहां भी जाएं मजार आपको मजजित आपको सड़क पे कहीं नज़र आए कार बराबर में रोकिएगा उसके साथ बैठ करके एक सेलफी लीजेगा आपकी तस्वीर हो उस मजार की उस मजजित की जो सारवजने के स्थलों पे बनी हुई हो उसकी सेलफी लेकर के मेरे फेस्बुक अकाउंट पर पुश्पेंद कुलसेस वेरिफाइट पर पोस्ट इसलिए कर दीजे के उसी का प्रिंट आउट निकाल करके हमको कोर्ट में जमा करने आज की समाचार में बस इतना ही फिर मिलेंगे तब तक इलिए नमस्कार